और इजराइल और हमास के युद्ध के बीच एक सबसे बड़ी और बिग breakingnews निकल कर आ रही है कि अभी-अभी हमास के आतंकवादियों को मारने के लिए इजराइल के सेना प्रमुख ने एक सबसे बड़ा दावा कर दिया है। जी हाँ, इस वक्त की बड़ी खबर, बड़ी अपडेट आ रही है कि हमास के आतंकवादियों पर अगले दो घंटे के अंदर ताबड़तोड़ हमला होने वाला है और इसकी चेतावनी इजराइल के सेना प्रमुख ने दिया है। उनका कहना है कि हमास के आसपास जितने भी आम नागरिक हैं वो उस जगह को छोड़कर चले जाएं। हाल ही में इजराइल ने हमास के आसपास मतलब कि gaza patti के उत्तरी इलाके को चौबीस घंटे के अंदर खाली करने के निर्देश दिए थे और अब हमास के आसपास के लोगों को भी खाली करने का निर्देश दे दिया गया है। मतलब साफ है कि इजराइल बहुत ही बड़ा और बहुत ही सघन हमला करने वाला है और इस हमले की जानकारी खुद।